Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों, क्या आपको पता है SSL certificate क्या है? अगर है तो प्लीज़ वीडियो को स्किप कर दे, अगर नहीं है तो वीडियो को कंटिन्यू करें। दोस्तों, अगर आपको नहीं पता SSL certificate क्या है तो it's okay. तो इस वीडियो में आप जान जाएंगे SSL certificate क्या है। वीडियो के शुरू में एक बात आप जान लीजिए, अगर आपका एक वेबसाइट है और उस वेबसाइट में SSL certificate install नहीं है तो हैकर्स बहुत ही खुश होते हैं। जो भी वेबसाइट में SSL certificate install नहीं है, हैकर्स बहुत ही आसानी से वो सब वेबसाइट्स को हैक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके वेबसाइट पर SSL certificate install किया हुआ है तो हैकर्स को बहुत ही प्रॉब्लम होता है उस वेबसाइट को हैक करने में। तो बेसिकली इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं आप कैसे अपने वेबसाइट में SSL certificate को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, किसी भी शेयर्ड होस्टिंग में अगर आपका 1 ईयर का प्लान है तो आपको SSL certificate free में मिल जाता है। लेकिन अगर आप क्लाउड होस्टिंग यूज़ कर रहे हैं तो आपको SSL certificate अलग से इंस्टॉल करना पड़ता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ digitalOcean में और किसी भी क्लाउड होस्टिंग में आप कैसे फ्री SSL certificate को इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों, इसके लिए मैं ओपन कर लेता हूँ मेरा website onestoptech.co.in। नीचे डिस्क्रिप्शन पर वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा। ओके, तो ठीक है दोस्तों, मैं अपना वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ onestoptech.co.in। यहाँ से आपको जाना पड़ेगा wordpress मेनू में। अब इस आर्टिकल को आपको ओपन करना पड़ेगा, how to launch your first WordPress website in DigitalOcean. अगर आप एक नया वेबसाइट लॉन्च करना चाहते हैं तो ये वाला आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं और वीडियो भी नीचे में दिया हुआ है, वीडियो को फॉलो कर सकते हैं। तो जल्दी से मैं एक ड्रॉपलेट को लॉन्च कर लेता हूँ। ये सब डिटेल्स मैं फिर से दोबारा नहीं बताऊंगा क्योंकि पहले से ही मेरा एक वीडियो अपलोड किया हुआ है। और अगर आप आर्टिकल पढ़ना पसंद करते हैं तो आर्टिकल भी पहले से मैंने मेरे वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। अब टर्मिनल आपको ओपन करना पड़ेगा। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं इंस्टेंस और ड्रॉपलेट अभी रेडी हो रहे हैं।
तो दोस्तों फाइनली ड्रॉपलेट रेडी हो गया है। अभी हम पब्लिक आईपी को कॉपी करेंगे और ब्राउज़र में जाके पेस्ट करेंगे। ब्राउज़र में पेस्ट करने के बाद कुछ इस तरह का एक मैसेज आपको दिखाई देगा। तो अभी फ़िलहाल क्या करना पड़ेगा, आप अपने ड्रॉपलेट को SSH connection से लॉगिन करेंगे। तो इसके लिए जो कमांड है वो है SSH root at public IP। Domain name अभी दे देता हूँ, email address, user name, password, blog title, yes. अगर आप चाहे तो यहाँ से भी इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको दिखाने वाला हूँ मैनुअली आप कैसे SSL को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं नो कर देता हूँ। तो फाइनली हमारा wordpress website लॉन्च हो गया है। अब हम देख लेते हैं। ओके, हमने डोमेन मैप नहीं किया था, डोमेन मैप कर लेते हैं पहले। service.onestoptech.co.in add domain। ये देखिए एक ए रिकॉर्ड ऐड हो गया है। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा वेबसाइट अभी ओपन हो रहा है, लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी दिखा रहा है not secure. तो इसको आपको SSL certificate install करने के बाद सिक्योर्ड करना है। तो आप कैसे करेंगे? तो इसके लिए आपको अपना टर्मिनल ओपन करना पड़ेगा अगर आप लिनक्स और मैक यूज़ करते हैं तो, और अगर आप विंडोज़ यूज़ करते हैं तो आपको पुट्टी यूज़ करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैंने अपने ड्रॉपलेट पर लॉगिन कर लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं root @SSL, मैंने अपने ड्रॉपलेट का नाम दिया था SSL। तो अभी हम एक के बाद एक कमांड को यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो ओपन करते हैं वेबसाइट को। तो दोस्तों ये जो कमांड्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये सारे कमांड्स को मैं यूज़ करके SSL certificate को इंस्टॉल करूँगा। तो चलिए फर्स्ट कमांड को टर्मिनल पे पेस्ट करते हैं, then enter.
अभी कार्डबोर्ड इंस्टॉल हो रहा है। दोस्तों मैं आपको जैसा दिखा रहा हूँ ठीक वैसे ही स्टेप बाय स्टेप कीजिएगा, नहीं तो SSL certificate install नहीं होगा सही से। सेकंड कमांड को रन करते हैं, copy and paste, enter. Then third command. अब यहाँ पे बोल रहा है enter email address used for urgent renewal और सिक्योरिटी नोटिसेस। तो यहाँ पर आपको एक ईमेल एड्रेस को देना पड़ेगा। ध्यान रखिए इस ईमेल एड्रेस पर आपका ईमेल जाएगा फॉर रिन्यूअल और एनी सिक्योरिटी नोटिस। ठीक है, तो ईमेल एड्रेस को आप याद रखिए कौन सा ईमेल एड्रेस आप यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं। एक एग्रीमेंट है, आप सिंपली ए प्रेस करेंगे, capital A, then again Y, enter. अब आप यहाँ पे देख सकते हैं दो वेबसाइट्स आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, service.onestoptech.co.in और www.service.onestoptech.co.in। ठीक है, हम चाहते हैं ये दोनों वेबसाइट पर ही SSL certificate install हो जाए। अब मैं सिंपली यहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा क्योंकि मुझे ये दोनों वेबसाइट पर ही SSL certificate install किया हुआ चाहिए। Just press enter. यहाँ पर एक एरर यहाँ पे दिखा रहा है, www को मैंने इस वाले वेबसाइट के साथ मैप नहीं किया था, तो इसको ऐड करना पड़ेगा www को। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद यहाँ पे एक CNAME add करना पड़ता है। CNAME में आपको देना पड़ेगा यहाँ पे www, then यहाँ पे वेबसाइट आपको देना पड़ेगा, then create record. तो जस्ट सिंपली अप एरो एक बार प्रेस करेंगे और then enter. इसका मतलब सेम वही कमांड मैं दोबारा यहाँ पे पेस्ट करके रन करना चाहता हूँ। देखिए वो मैसेज अभी आया नहीं, इसका मतलब SSL certificate install हो चुका है। हम चाहते हैं जो कोई भी अपने वेबसाइट पर विजिट करे वो हमेशा सिक्योर्ड साइट पे ही विजिट करे, not secured पे विजिट ना करे। तो इसीलिए हम 2 नंबर प्रेस करेंगे, then enter. Your certificate and chain have been saved. इस लोकेशन में आपका सर्टिफिकेट सेव है। ठीक है, तो दोस्तों फाइनली आपने अपना वेबसाइट पर SSL certificate को इंस्टॉल कर दिया है। तो एक बार चलिए देख लेते हैं अपना वेबसाइट पे वो not secure, ये जो not secure अभी यहाँ पे दिखा रहा है, अब ये not secure रहता है या नहीं। एक बार पेज को रिफ्रेश करेंगे, देखिए not secure जो था अभी वो सिक्योर हो गया है, कनेक्शन is secure. ठीक है, तो दोस्तों आपने जान लिया है SSL certificate को कैसे आप अपने website पे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching the video.